कांगरेस गोड़ दानी है रहें जे सीट बचाना है सीट बचेगी हमारे इतिहाद के बुनियाद बचेगी और पांच साल वो बेखे वे पांच गुत्ते जारों को फैदा मिलाने के लिए पांच चटा आज में को कुछ का कोई फादा नहीं ले रहा शतरा कॉंगरेस के यम में ले अपरेशन लोटस के नाम पर अपने आपको बेच का भारतिये जटा पार्टी के हुकूमत यहां करनाटका में लाए यह जटा पार्टी के हुकूमत की वजय क्या है क्या अवाम ने उनको वोड दिया था क्या उनकी हुकूमत थी हुकूमत नहीं थी सतरा कॉंगरेस के यम में ले जो सेकूररिजम का नकाब फेंड के अवाम के बीच में आए थी कॉंगरेस के पार्टी के सिंबल लेकर अवाम के बीच में आए थी वो Operation Lotus के नाम पर अपने आपको बेच कर भारतिय जंता पार्टी के हुकुमत यहां करनाटका में लाए है 17 यह मिल ले है कामरे से रिजाइन करते हैं बीजेपी से कैंडेट बनते हैं और फिर से जीट के आते हैं मैं इतना ही कहना चाहता हूँ के इंगुरिष्टा थाड़े तीन साल में जो करनाटका के अंदर जो बाहिचार की महभबत जो सेकलरिजम हिंद गंगा जिमित तहजीब थी यहां पर सर्वजनान का दशांतिय तोटायों से कहते हैं को एंपो हमारे इतना फिरका परस्त माहोर करना तक हमें कभी भी नहीं हुआ कभी भी हिजाब के नाम पर हमारी बहनों को कॉलेज जाने से रोखा गया हमारे इबादत गरों को अजान के नाम पर बाबंदी लगाई गई हमारे बड़े बड़े आस्थानों पर जहां गुलवरगा में अलन शरीष में हदरत लाले मशाद अंसारी रह्मत अल़े के बारगा में जो मामला हुआ आपके बीच में है हमारी माउं और भेनों को इल्म है 125 लोगों को गिराफतार किया गया दस हमारी माउं और भेनों को सलाकों के पीछे दला गया जेल बेजा गया मैंगलोर में डीजे हर्ली में हुआ मामला साड़े आठ सव से जायद लो साड़े आठ सव कितने एक नहीं दो नहीं तीन साड़े आठ सव इंजिनियर्स डॉक्टर्स उनको जेल बेजा गया हमारे अलंग के मामला होने के बाद कई 15 दिन में हुबली में एक मामला हो यहां पर बहुत सारे सोशल एक्टिविस्ट है हमारे कलेर साहब है हमारे गौस बाबा जुनेजी साहब है अब जाए गौलवरगा के सेंटरल जेल को आज भी 40 लोग हुबली के मामले में आज भी गौलवरगा के जेल में मौचूद है सेम केस डाला गया हालत में जो केस डाला गया सेम केस डाला गया मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि आग हमारे उपर मुझलसिल फासिस ताकते हावी हो रही है हमको कमजोर साबित करने की मुझलसिल कोशिश कर रहे है हमारी तारीक जो है हिंदुस्तान की उस तारीक को दबाने की कोशिश कर रहे है हज़र टिपु सुल्तान रहमत अलाए के तालुक से नेगेटिव कैमपेंड हो रहा है हमारे खाने पर हलाल कट नहीं बिकना चाहिए जटका कट होना चाहिए हलाल कट पर पावद नहीं होनी चाहिए जरूरी नहीं है इस तरह की बाचीत होना जो शक्स हलाल खाना चाहता है जो जटका कहना चाहता है जटका कहना मगर साबित करने की कोशिश की जारी है कि जो मुसलमान इस रियास्त में रहता है उसके तमाम जो जिन्दगी गुजारनी का जो तरीका है उसकी जो सोच है चाहे उसके इबादत घर है यहाँ पर गुलबरगा में सुपर मार्केट की एक मरकजी मस्जिद वहाँ पर अलल ऐलान करकर जवर्गी से एक फासिस्ट स्वामी आके बोलता है कि हम लौड स्पीकर निकालेगे लौड स्पीकर निकालकर हनुमान चालीस अपड़ाएंगे मैं आप से पूछना चाहता हूँ हमारी माओं और भेहनों से पूछना चाहता हूँ अगर हिजाब पर बात होती है तो उसका जवाब देना चाहिए के नहीं देना चाहिए हमारे मजजीदों तर कोई आके बोलेगा कि हम लौड स्पीकर निकालेगे हनुमान चालीसा लगाएंगे लगाने तो हनुमान चालीसा काम एतराम करते हैं हमारी दुबाई या बर्गवेटे हैं मैं बक्ती से करें हम अपनी इबादत हमारे मजजीद सी करते हैं आप अपनी मजजीद सी करें मगर मैं अगर बोलूगा तुमारे मंदिर में जाकर करके नमाज पढ़ूँगा अज़ाद दोंगा जरूरी नहीं है अगर मैं ऐसा बोलता हो तो मेरे दिमाग में मेरे दिल में फितना है आप अगर यह बोलते हैं कि हम मस्जीद तक आकर करेंगे तो फितने बाजी तो आज हमारी माई और भेने यहाँ पर बुजर्ग यहाँ पर दिम्याँ लोग यहाँ पर मोजूद है मैं सरसे इतना ही खहना चाहता हूँ इतना ही पुछना चाहता हूँ सीट बचाई गई کांग्रेוस जीद गई मगर किसी मामले में असम्बली के अंदर एक लफज एक लफज अगर किसी ने बात की है हमारे गुलबर गानाथ के कॉंगरेस के यह मेले ने बात की है तो आज शेक रोजे के इस मुकद्दस जमीन पर मैं ऐलान करता हूँ कि मैं एलेक्शन से विड्रावने के लिए तैयार हूँ नहीं बात करें महतरमा एक भी बात कोविड के अंदर पांच हजार रोज़दारों को जो है जो इफ्तार लेने जा रहे हैं गिरफ्तारियां हो रही है आपके भाई आपका बेटा जो रोज सुबारोट के भार कारोबार करने जाता है कितने यहां पर हमारी माय है कितने हमारे नाउजवान है जो जिनके घर में जो है गवर्मेंट सर्वेंट है हाई क्या गवर्मेंट सर्वेंट कोई अफिसर है रोज आपके शोल हैर आपका बेटा आपका भाई बाहर जाकर के काम करता है आपको आके घर पालता है और आप गर समालते हैं पोलिस की जुर्म जाथी गाड़िया पकरना फाइन दालना हमारे छोटे मोटे ठेला बंडी वालों को जो है बेरोज़दार करना दो दो मेने तक दर बदर बटकने लगाना और जिसको आपने ताकत दिया है और दिया है जिसको जिटाया है वो खामोश बैट रहे हैं एक लफ़ बात करने के लिए तैयार नहीं है आज मैं पूछता हूं कांग्रेस वालों से कि जमूरी निजाम जमूरियत जमूरी इक्तदार असम्बली में जाना इसकी जरूरत क्या है अगर आप बात नहीं कर सकते अगर आप गरीबों के लिए मैं आपको यही बता रहा था कि जिसको मौखा मिला पांक साल तक खामोश रहे हैं और हर मामले में मैंने अपने आपको आगे पेश किया जितनी मेरी ताकत हो तक जितनी मैंने अपने लड़ाए लड़ी है आज आपको फैसला करना है दुश्मन ताकतवर है आप उसके मुख साल तापले में किस को लड़ने के लिए आगे करने वाले को यह रणा चाहिए आपके बिच में सबसे कम्दोर आदमी आगे बढ़ना चाहिए कि आपके बिच में सबसे ताकत वरानीम्श फाएकि नहीं कर रहे सिर्फ हिसाब किताब बगाने के लिए आए हैं क्या हिसाब किताब पिछले एलेक्शन में इतने उट लिये थे इन्हों इतने उट लिये थे आईसा था वैसा था ये हिसाब किताब का एलेक्शन नहीं हिसाब किताब करने गए तो वो हिसाब किताब पुल्टा-पुल्टा होता से जमुरियत मैं मरहूम खमर इसलाम साब यहां पर सब बेठे वें सिनियर से 78 में मौमद अली साब को शिकस्त दिये 4 बार यह मिले थे मौमद अली साब मुस्लिम लिग से जीते खमर साब मुस्लिम लिग उसे पहले कितना ओट बैंक था उनका किता था सब पहली बार मुस्लिम ले गई थी पहली बार ठेर कर चार बार जो यम्में ले थे उनको चौटे नंबर पर 2000 पर लाके रुखा दी एक हों मालू मैं आपको मैं पहली बार जो एलेक्शन लड़ा एक नई सियास जमार 32,008 हम ले लिए कहां से आए यह वोट थे क्या पहले केजीपी के उट बैंक मलिक राजुन खरगे साथ कांग्रेस के सबसे बड़े लीडर कि यमपी एलेक्शन में 80,000 से जीते हैं पिछले बार कितने हैं और यह क्लासे जाय दोटों से शिकस्त होती हैं और किसके साम ने होती हैं चिंचोडी जो हमारे बीजर पार्लिमेंट के कॉंस्टेंसी में आता है गुलबर लोग सबको भी नहीं आता वहाँ पर यम्पे लेते हो चिंचोडी के चार महिने पहले इस्तिफा देते हैं आके एलेक्शन करते हैं और दो लाक ओटों का फरक आ जाता है आता हुआ फांग साल से मुजलसल आपका भाई आपके बीच में हैं कि नहीं है कि आपके プगे लड रहा है और चाहिए और पांच साल गुते जालं को साद्धाpannt लाने के लिए पांते च्छता आज में कुछ का कोई फैदा नहीं ले रहा एक लफ बात नहीं कर रहा उसके बावजिद में नहीं कांगरेस गोड़ दा लिए रहें जैसीट बचाना है फीद बचेगी हमारे इतिहाद के बुनियाद में बचेगी और एक सही रहनुमा गुलबरगा के लिए चाहिए गरीबों के लिए चाहिए मिल्बत के लिए चाहिए खाउम के लिए चाहिए इसका फैसला होना है आपके हाथ में दस तारिक को जो होटिंग होने जा रहे ही अगर आप खावे गफलक्ट में रहेंगे यह सोचिंगे कौन तो जीता की नहीं कौन तो हार्था की नहीं मैं आपको बोल रहा हूँ में पांग तो पांग साल झिलत मुखते हैं 5 साल कमजोरी महिसूद करें 5 साल पांग के už UA साथ के खावने पुले तुमारे उन्हों बोले इन खुला जा नहीं यह कौन भे पांट साल आपको दिखने वाले नहीं गरीर लोगों को जो होटा नहीं दिखने वाला शक्स नासिर उसे नुस्ताज है हमारे साथ ही आपको इंसास करना है दो एलेक्शन चिकस्ट हुई है तीसरा एलेक्शन हिम्मत करके आगे बढ़ाओं मेरे पीचे कोई ओट बैंक नहीं है आपी की हिम्मत पर आपी के दुआउं के बरोजे पर अवामी बेदारी के लिए दु करेंगे नासिर उस्ताज का निशान क्या है जन तदल का निशान क्या है तीन बड़ा मुकद्दस है मेरा तीसरा एलेक्शन है फिरेल लंबर दीन वजू करते हैं कुली कितने बार नाग में पानी कितने बार अमारे हिंदु भाए त्री नामा ये साक्तर ना नामा ये साक्तर ना मूर नामा इसलिए सीरेल नंबर तीन इस बार बैलेट बॉक्स पे एक नई चीज आई है उस पे कैंड़ेट की फोटो भी रहती है मेरी सूरत देख लिए याद रहती सूरत काला शर्ट चश्मा पेनेवा तीसरे नंबर पर मेरी सूरत भी है अच्छा कासा हैंसम भी हूँ ठीक है चहरा देखो उस चहरे के साथ इंसाफ करो